नमस्कार दोस्तों, मैं Damodar Sharma अपने आज अमृत कृपा यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। January 2023 का ही करंट अपन शुरू कर रहे हैं, दोबारा से तीसरा वीडियो है ये। दोस्तों पिछले जो अपना वीडियो बनाया था उसमें से चार क्वेश्चन आए थे हाईकोर्ट एलडीसी के एग्जाम में। देखना आप पुराने वाले में से तीन चार प्रश्न आपको मिल जाएंगे जो अभी हाईकोर्ट एलडीसी एग्जाम में मिले थे। आज दोबारा शुरू करें उसको, आप कंटिन्यू आप भी जारी रखना, हम भी जारी रखेंगे, आपका सिलेक्शन कराएंगे, करंट जीके में कोई गलती नहीं करेंगे, पक्का प्रश्न मिलेगा आपको, हर एग्जाम में मिल जाएगा। इसी प्रकार से अपन पढ़ाई कर रहे हैं, करंट जीके ले आ रहे हैं कि सारा का सारा एग्जाम में आए। शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि राजस्थान पुलिस के पूर्व महानिदेशक एम एल लाठर, जिन्होंने हाल ही में राज्यपाल ने किस पद पर इसे नियुक्त किया है। दो बार तो ये प्रश्न आ गया, दोबारा भी आ सकता है दोस्तों। ये एम एल लाठर राजस्थान पुलिस के पूर्व महानिदेशक थे। अब यदि आपको पूछ ले कि कौन है, उमेश मिश्रा है राजस्थान के अब महानिदेशक। कौन है? उमेश मिश्रा राजस्थान पुलिस के महानिदेशक है। पहले थे एम एल लाठर थे, जिन्होंने राज्यपाल कलराज मिश्र ने इसे राजस्थान सूचना आयुक्त नियुक्त किया है। कौन सा पद दिया इसे? राज्य सूचना आयुक्त का पद दिया है। देखिए दोस्तों, राज्य सूचना आयुक्त के बारे में पूछ लें कि राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त की बात करें तो डीबी गुप्ता हैं। डीबी गुप्ता, ये प्रश्न भी पूछ लिया, 1st grade में भी पूछ लिया था। 15/10/2022 को जो एग्जाम लगी थी 1st grade की फर्स्ट पेपर, उसमें पूछा था राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? डीबी गुप्ता है। याद रखना, मुख्य सूचना आयुक्त डीबी गुप्ता है, लेकिन एम एल लाठर सूचना आयुक्त, राज्य सूचना आयुक्त है। इसमें भी सूचना आयुक्त में भी पद होते हैं, जो सूचना आयुक्त बनाया है किसको? एम एल लाठर को बनाया है। तो याद रखना, राज्यपाल ही इसकी नियुक्ति करता है, मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति भी राज्यपाल करता है और इसके सूचना आयुक्त की भी नियुक्ति राज्यपाल करता है। दोस्तों यदि आपको पूछ ले कि मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, मुख्य चुनाव आयुक्त देखो, मुख्य चुनाव आयुक्त मधुकर गुप्ता है। ये भी बात पूछी हुई है कि राजस्थान के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? मधुकर गुप्ता है। चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भी राज्यपाल करता है और चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक रहता है। ये बात पूछी जाती है कि चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है, छह वर्ष या पैंसठ वर्ष है। राजस्थान के मुख्य चुनाव आयुक्त मधुकर गुप्ता हैं, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त डीबी गुप्ता हैं। देखो अंत में दोनों के गुप्ता हैं, कंफ्यूज करता है यहाँ पर। डीबी गुप्ता का मतलब है देवेंद्र भूषण गुप्ता, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त हैं, और देवेंद्र मुख्य चुनाव आयुक्त मधुकर गुप्ता है। यदि आपको एक प्रश्न और पूछेगा, यहाँ राजस्थान का मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है, ये भी बात पूछ लेता है कि राजस्थान का मुख्य चुनाव अधिकारी प्रवीण गुप्ता है। तीन गुप्ता है, तीनों तीनों गुप्ता के बारे में प्रश्न पूछता है। मुख्य चुनाव अधिकारी तो प्रवीण गुप्ता है, मुख्य चुनाव आयुक्त मधुकर गुप्ता है और मुख्य सूचना आयुक्त डीबी गुप्ता देवेंद्र भूषण गुप्ता है वर्तमान के अंतर्गत। और एम एल लाठर, जिसको राजस्थान के राज्यपाल ने इसे सूचना राज्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया है, लेकिन याद रखना मुख्य नहीं किया है, सूचना आयुक्त नियुक्त किया है। और मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? देवेंद्र भूषण गुप्ता है। यदि मुख्य चुनाव आयुक्त की बात करें तो मधुकर गुप्ता है और मुख्य चुनाव अधिकारी की बात करें तो प्रवीण गुप्ता है। आप साथ साथ में नोट्स बनाते जाना, इस प्रकार की कोई बात आए कि कंफ्यूज करने वाली चीज आए तो आप साथ साथ में नोट करते जाना, आपकी कंफ्यूजन निकल जाएगी। इन तीनों में से आपको एक प्रश्न पूछ लेगा, सूचना आयुक्त, चुनाव आयुक्त, चुनाव अधिकारी, तीनों में एक बात पूछ लेगा, क्योंकि तीनों के अंत में गुप्ता गुप्ता जुड़े हुए हैं, तो कंफ्यूज कर देता है यहाँ पर डीबी गुप्ता या प्रवीण गुप्ता या मधुकर गुप्ता। तो तीनों को आप याद रखना, सूचना आयुक्त डीबी गुप्ता है, चुनाव आयुक्त मधुकर गुप्ता है और चुनाव अधिकारी कौन है? प्रवीण गुप्ता है। और एम एल लाठर को कलराज मिश्र ने राज्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया है। ऐसी विशेषता है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे चलते हैं, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते जाइए, अपने दोस्तों को बताते जाइए कि राजस्थान के लिए current affairs की क्लास है, इससे कोई प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। वचन देता हूं आपको, एक प्रश्न भी बाहर नहीं जाएगा। कोई भी एग्जाम हो, 1st grade हो, सेकंड ग्रेड हो, या कोई रीट है, या जो भी छोटी मोटी एग्जाम है, सारों में आपको करंट मिल जाएगा ऐसा। ओके, आप हर महीने का करंट जारी करेंगे, जनवरी का, फिर एक महीने पूरे का, फरवरी का, फरवरी पूरे महीने का, इस प्रकार से अपन पूरे का विवरण करेंगे अपन। ओके, आगे चलते हैं।
सूफिया, एक महिला का नाम है सूफिया, जिन्होंने Qatar marathon south to north की दौड़ में हिस्सा लेने वाली विश्व की पहली महिला बनी है और वो राजस्थान के किस जिले से रहने वाली है? सूफिया का यदि जिला पूछे तो आप बता देना सूफिया का जिला कौन सा है? अजमेर जिले से, अजमेर जिले की निवासी है। याद रखना दोस्तों, अजमेर की तो है, अजमेर से अभी एक नया जिला बनाया है। यदि पूछ ले अजमेर से कौन सा जिला बनाया है, केकड़ी जिला बनाया है। यदि पूछे ना राजस्थान का हृदय किसे कहते हैं, राजस्थान का हृदय अजमेर को ही कहते हैं। और अजमेर से जिला कौन सा बना है, केकड़ी जिला अजमेर जिले से बनाया गया। उन्नीस जिले बने हैं, तीन संभाग बने हैं, उसके भी अपन आगे चर्चा करेंगे। और उसमें अजमेर जिले से कौन सा जिला बनाया है, केकड़ी जिला बनाया है। तो आप याद रख सकते हो कि अजमेर जिले की सूफिया है और अजमेर जिले को राजस्थान का हृदय कहते हैं और राजस्थान का नाका भी बोला जाता है। ख्वाजा साहब की दरगाह है अजमेर के अंतर्गत। और भी खूब सारे हैं यहाँ पर। गठ बीड़ी दुर्ग है जिसका नाम तारागढ़ किया गया था। महाराणा रायमल के पुत्र पृथ्वीराज सिसोदिया ने अपनी पत्नी ताराबाई के नाम पर अजय मेरू दुर्ग का नाम क्या कर दिया था, तारागढ़ कर दिया था। बहुत सारी बातें अजमेर जिले से, लेकिन आप नई बातें करंट की याद रख लेना कि यहाँ से कौन सा जिला बनाया है, केकड़ी जिला बनाया है। ओके, आगे चलते हैं। और सूफिया है जिन्होंने Qatar marathon south to north की दौड़ में हिस्सा लेने वाली विश्व की पहली महिला बनी है दोस्तों। किसकी बनी है? विश्व की पहली महिला बनी है। और ये राजस्थान के किस जिले से है? अजमेर जिले से बिलोंग करती है। कोई दिक्कत होगी? नो दिक्कत। आगे चलते हैं। 125 चरी सिर पर रख करके नृत्य करने का रिकॉर्ड बनाने वाली गोल्डन गर्ल ऑफ जयपुर। देखिए दोस्तों, 125 चरी सिर पर रखकर नृत्य करने वाली है और गोल्डन गर्ल ऑफ जयपुर के नाम से जानी जाती है। कौन है वो? उसका नाम है लाछी प्रजापत। क्या नाम है? लाछी प्रजापत। देखो दोस्तों, राजस्थान में एक नृत्य होता है भवाई नृत्य। भवाई नृत्य के बारे में आपने कभी पढ़ा होगा, ये इसी प्रकार से किया जाता है, मटका रख के, आठ आठ मटके रख के किया जाता है और दस दस मटके रख के सिर पे रख के नृत्य किया जाता है। उसी प्रकार से 125 चरी सिर पर रख के नृत्य करने का रिकॉर्ड बनाया गोल्डन गर्ल ऑफ जयपुर के नाम से, और उस लड़की का नाम लाछी प्रजापत है जिन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया। आप याद रख सकते हो, सीधा का सीधा परीक्षा में आ सकता है कि 125 सिर पर चरी सिर पर रख के नृत्य करने वाली राजस्थान की पहली महिला जो कौन बनी है, उसका नाम है लाछी प्रजापत है। गोल्डन गर्ल ऑफ जयपुर के नाम से इसे जानी जाती है। मतलब ये है कहाँ की? ये जयपुर जिले की है। ओके, आप याद रखना। आगे चलते हैं।
जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, दोस्तों ये जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के पंद्रहवें संस्करण में किस अभिनेत्री को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया? बहुत तकड़ा प्रश्न है, बहुत तकड़ा प्रश्न है। ये बार बार पूछ सकता है कि जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में पंद्रहवें संस्करण में किस अभिनेत्री को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया? अपर्णा सेन को दिया है। किसे दिया है? अपर्णा सेन को ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जयपुर फेस्टिवल में। याद रह जाएगा। आगे चलते हैं। नीरू यादव, देखिए दोस्तों नीरू यादव जिसे हॉकी वाली सरपंच कहा जाता है, नीरू यादव को कौन सी सरपंच बोलते हैं? पहली याद रखना, पहली बात, इसे हॉकी वाली सरपंच कहा जाता है। ने लंबी अहिर गांव के किसानों को समर्थन देने के लिए नाबार्ड बैंक है जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। याद रखना नाबार्ड बैंक का मुख्यालय कहां पर है? मुंबई के अंतर्गत इसका हेडक्वार्टर है। बार बार पूछ लेता है, बहुत सारी एग्जामों में पूछा हुआ है नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहां पर है, नाबार्ड की स्थापना कब हुई, ये किसानों के लिए नाबार्ड बैंक है से मिलकर के एक नया प्रयास शुरू किया है। और ये किस गांव, ये गांव किस जिले में है? और ये गांव झुंझुनू जिले में है। कौन से जिले में आएगा? झुंझुनू जिले में। याद रखना नीरू यादव है जो लंबी अहिर गांव के किसानों को समर्थन देने के लिए एक नया प्रयास शुरू किया और वो गांव नीरू, ये लंबी अहिर गांव किस जिले में आता है? ये राजस्थान के झुंझुनू जिले के अंतर्गत आता है। याद रह जाएगा। आगे चलते हैं। मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना एक सेंटर सरकार की योजना है, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना, जिसके तहत सुराना गांव के खेल मैदान में भव्य स्टेडियम बनाने की घोषणा मुख्यमंत्री ने की। यह किस जिले में स्थित है? यह राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। यह सुराना गांव है, यह किस जिले में आता है? सुराना गांव राजस्थान के उदयपुर जिले के अंतर्गत आता है और यहाँ पर मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना के अंतर्गत स्टेडियम बनाने की घोषणा मुख्यमंत्री ने की है। याद रखना स्टेडियम की बात बात आए तो याद रखना एक जगह है चोंप, और चोंप पड़ता है जयपुर में। कहां पर है? जयपुर में। यहां पर विश्व का तीसरा बड़ा स्टेडियम बनाया जाएगा। किसका बनेगा? विश्व का तीसरा बड़ा स्टेडियम। और कहां बन रहा है? ये चोंप गांव जयपुर में बनाया जाएगा, क्योंकि राजस्थान जो क्रिकेट खेल है उसके वैभव गहलोत है उसके अध्यक्ष, है ना, आरसीए के अध्यक्ष, और वैभव गहलोत जो अशोक गहलोत के बेटे हैं, और जैसे बीसीसीआई के सचिव अमित शाह के बेटे जय शाह हैं, उसी प्रकार आरसीए के जो अध्यक्ष हैं अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत हैं। और वैभव गहलोत ने चोंप जयपुर में विश्व का सबसे बड़ा तीसरा बड़ा स्टेडियम बनाने के लिए योजना लेके आए। तो याद रखना ये परीक्षा में आ भी गया कि दुनिया का तीसरा बड़ा स्टेडियम। देखो दोस्तों, पहला अहमदाबाद का नरेंद्र मोदी स्टेडियम, मेलबोर्न स्टेडियम, उसके बाद में तीसरा बड़ा स्टेडियम दर, संख्या में, दर्शकों की संख्या में बैठने के लिए है, तो तीसरा बड़ा स्टेडियम चौंप जयपुर में बनाया जाएगा। याद रह जाएगा, याद रखना। और ये मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना के तहत सुराना गांव के खेल मैदान में भव्य स्टेडियम बनाने की घोषणा मुख्यमंत्री ने की है। ये सुराना गांव राजस्थान के उदयपुर जिले में है। ओके, आगे चलते हैं। और भी खूब सारे स्टेडियम आएंगे, आपको मैंने कई बार बता दिया स्टेडियम के बारे में। अलवर में कौन सा है, भीलवाड़ा में कौन सा, माणिक्यलाल वर्मा है, इंदिरा गांधी अलवर के अंतर्गत है, बरकतुल्ला खान स्टेडियम जोधपुर में है, सवाई मान सिंह जयपुर में है। खूब सारे स्टेडियम है, आप याद रखना इनके बारे में। एक प्रश्न पूछ ले तो आप बता देना किसी के बारे में भी। ओके, देखो आगे देखना, पहला पोकरमल राजस्थानी गोयल स्मृति राजस्थानी कथा साहित्य पुरस्कार किसे दिया गया? बहुत तकड़ा प्रश्न है दोस्तों, बहुत तकड़ा प्रश्न है, याद क्या रखना। पहला पोकरमल राजस्थानी राजरानी गोयल स्मृति राजस्थानी कथा साहित्य पुरस्कार किसे दिया गया? ये रीना मेनारिया को दिया गया। किसे दिया गया दोस्तों? ये रीना मेनारिया है जिसको ये पुरस्कार दिया गया है। तो आप याद रख लेना, ये पुरस्कार किसे दिया गया, राजस्थानी कथा साहित्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? दिया गया रीना मेनारिया को दिया गया है। ओके, याद रखना ऐसी विशेषता। दूसरा प्रश्न है, सोलहवें जयपुर साहित्य महोत्सव में आठवां महाकवि कन्हैयालाल सेठिया कविता अवार्ड किसे दिया गया? बहुत तकड़ा प्रश्न है, वेरी वेरी मोस्ट है ये प्रश्न, आपको बार बार पूछेगा। ये पूछ भी लिया कि आठवां महाकवि कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार किसे दिया, कविता अवार्ड किसे दिया गया? ये पुरस्कार दिया गया के सच्चिदानंद को दिया गया। किसे दिया गया? के सच्चिदानंद को दिया जाता है, दिया गया। देखिए दोस्तों, आप याद क्या रखना कि इसके अंतर्गत यदि पूछ ले कि आठवां तो दिया गया के सच्चिदानंद को, यदि आपको सातवां पूछ ले तो किसे दिया गया? सातवां भी पूछ लिया था 1st grade में। यदि आपको पूछ ले कि सातवां किसे दिया गया, सातवां दिया गया रणजीत, रणजीत होसकटे को दिया गया। यदि ऐसी बात पूछ ले कि सातवां कन्हैयालाल सेठिया कविता अवार्ड किसे दिया गया था, रणजीत होसकटे को दिया गया। ऑप्शन में भी आपको मिल जाएगा, आप अलग करना। यदि सातवां पूछेगा तो आठवां भी ऑप्शन में मिलेगा, यदि आठवां पूछेगा तो सातवां भी ऑप्शन में मिलेगा, दोनों में अंतर याद रखना। सातवां किसे दिया गया? रणजीत होसकटे को दिया गया। आठवां किसे दिया गया? के सच्चिदानंद को दिया गया। आठवां कन्हैयालाल सेठिया कविता अवार्ड के सच्चिदानंद को दिया गया। याद रह जाएगा। इसके अंतर्गत ही अपन बात करते हैं कि इसमें पूछ ले आपको कि मारवाड़ रतन पद्मश्री कोमल कोठारी, कोमल कोठारी अवार्ड। यदि आपको पूछ ले कि मारवाड़ रत्न पद्मश्री कोमल कोठारी कोठारी अवार्ड 2022 किसे दिया गया, यदि ऐसा प्रश्न पूछ ले तो ये भी आपको पूछ सकता है, या सीधा पूछ ले कि ये पद्मश्री ये नाम नहीं लगाए कि कोमल कोठारी अवार्ड 2022 किसे दिया गया, तब याद रखना ये अवार्ड दिया गया महेंद्र महेंद्र भानावत को दिया गया। किसे दिया गया? महेंद्र भानावत को कोमल कोठारी अवार्ड 2022 दिया गया। ये अवार्ड कब दिया जाता है? ये अवार्ड 12 मई को दिया जाता है। कितनी मई को दिया जाता है? 12 मई को जोधपुर की स्थापना दिवस पर दिया जाता है। किसकी दिवस पर दिया जाता है? जोधपुर की स्थापना दिवस पर कोमल कोठारी अवार्ड दिया जाता है। दिवस पर यह पुरस्कार दिया जाता है। कितनी मई को? 12 मई को दिया जाता है। देखिए दोस्तों, जोधपुर की स्थापना पूछे ना, जोधपुर शहर को जोधा ने बसाया था और जो चौदह सौ उनसठ में बसाया था। यदि बीका की बात कर ले कि बीकानेर कब बसाया था, 1488 के अंतर्गत बीकानेर बसाया था। बीकानेर जोधा का ही पुत्र बीका था जिसने बीकानेर बसाया, और जोधा ने जोधपुर बसाया चौदह सौ उनसठ में बसाया। और 12 मई को जोधपुर की स्थापना दिवस आता है, उस दिन कोमल कोठारी अवार्ड दिए जाते हैं। और कोमल कोठारी 2022 का जो अवार्ड दिया ना, वो महेंद्र भानावत को दिया गया था। समझे कि नहीं समझे? यदि इसी में एक प्रश्न और पूछ ले आपको कि कोमल कोठारी के बारे में एक प्रश्न और पूछ ले कि कोमल कोठारी लाइफ टाइम अवार्ड किसे दिया गया। देखिए दोस्तों, एक पुरस्कार है कोमल कोठारी लाइफ टाइम अवार्ड, ये किसे दिया गया 2022। दो प्रश्न है कोमल कोठारी के। यहां पर पहले मैंने बताया कन्हैयालाल सेठिया कविता अवार्ड के सत्यानंद को दिया आठवां, सातवां रणजीत होस्कोटे को दिया गया, लेकिन कोमल कोठारी अवार्ड 2022 महेंद्र भानावत को दिया गया। और Komal Kothari life time achievement award किसे दिया गया, यह प्रश्न पूछे तो आप बता देना दलीप भट्ट को दिया गया। किसे दिया गया? दलीप भट्ट को। ये Komal Kothari life time achievement award है, ये कौन सी संस्था देती है? यदि ये पुरस्कार की बात पूछ लेना, ये देती है पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र देती है। पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर में है और वो ये Komal Kothari life time achievement award देती है। देखिए दोस्तों, दो प्रश्न पूछा, कोमल कोठारी अवार्ड 2022 ये जोधपुर की स्थापना दिवस पर दिया जाता है, महेंद्र भानावत को दिया गया। लेकिन Komal Kothari life time achievement award की बात आई ना, तो ये अवार्ड दलीप भट्ट को दिया गया। और दलीप भट्ट है ये Komal Kothari life time achievement award.
अवार्ड 2022 ये दलीप भट्ट को दिया गया, दलीप भट्ट को दिया गया। और ये कौन देती है? पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर देती है। दोनों प्रश्नों को आप याद रखना, साथ साथ में नोट करते जाना, लिखते जाना। लिखने से जीके ज्यादा याद होता है बजाय बोल के याद करने से। लिखी हुई बात आपकी परीक्षा में भी आपको याद रह सकती, रह जाएगी आराम से। जैसे अपन परीक्षा में भूल जाते हैं किसी चीज को, लेकिन जो लिखा हुआ मैटर है ना वो ऑप्शन देख के आपको याद आ जाएगा। तो आप साथ साथ में लिखते जाना कि दलीप भट्ट को Komal Kothari life time achievement award दिया गया और पद्मश्री कोमल कोठारी अवार्ड महेंद्र भानावत को दिया गया और ये कन्हैयालाल सेठिया कविता अवार्ड रणजीत के सत्यानंद को दिया आठवां और सातवां रणजीत होसकटे को दिया गया। आप साथ में स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, लिख भी सकते हैं, साथ साथ में लिखते जाना। समझे कि नहीं समझे? आगे चलें। देखिए दोस्तों आगे चलते हैं। टीकाराम जूली ने जनवरी 2023 में आम जन के लिए हर घर पंचायत अभियान का शुभारंभ कहां से किया? बहुत तकड़ा प्रश्न है दोस्तों। टीकाराम जूली ने पुनखर गांव है वो अलवर के अंतर्गत पड़ता है और पुनखर गांव में कौन सा कार्यक्रम है? हर घर पंचायत अभियान है। ये किस लिए शुरू किया? आम जन के लिए शुरू किया। किस जन के लिए? आम जन के लिए सहायता करने के लिए। जनता को अभी चुनाव आ रहे हैं दिसंबर 2023 में, इसलिए हर घर पंचायत अभियान शुरू किया, आम जन के लिए किया, पूनखर गांव अलवर से किया। टीकाराम जूली की बात आई तो ये सामाजिक कौन से मंत्री हैं? सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्री हैं। कौन से मंत्री हैं? सामाजिक व न्याय अधिकारिता मंत्री टीकाराम जूली हैं। और यदि आप राजस्थान की फ्लैगशिप योजना भी याद करते हैं तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग की खूब सारी योजना, जैसे इंदिरा रसोई योजना सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग की योजना है। उसी प्रकार वो मंत्री कौन है? टीकाराम जूली है, जिन्होंने हर घर पंचायत अभियान शुरू किया। और वो कहाँ से शुरू किया? पूनखर गांव अलवर से शुरू किया है। याद रह जाएगा। आगे चर्चा करते हैं। देखिए दोस्तों, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ का पैतृक गांव कौन सा है? कई बार आ गया, 1st grade में पूछ लिया था कि जगदीप धनखड़ का पैतृक गांव कौन सा था? किठाना गांव झुंझुनू है। कौन सा गांव है? किठाना गांव झुंझुनू है। देखिए दोस्तों, जगदीप धनखड़ की बात करें तो ये देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं। कौन से उपराष्ट्रपति हैं?
चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ देश के, और ये राज्यसभा के सभापति हैं। ये भी बात पूछ ली, वन रक्षक में पूछी, राजस्थान, सॉरी भारत की राज्यसभा है, लोकसभा राज्यसभा, संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। और राज्यसभा के सभापति कौन हैं? जगदीप धनखड़ हैं, और वो राजस्थान से ही हैं, और राजस्थान के झुंझुनू जिले से हैं। झुंझुनू के कौन से गांव से हैं? किठाना गांव झुंझुनू से है। दोस्तों कितना संयोग की बात है कि देश को चलाने वाले दो राजस्थानी हैं, चलाने वाले दो राजस्थानी चलाते हैं इतने बड़े देश को। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला कोटा से है और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ झुंझुनू से है। ये आपके संयोग की बात है, आपके खुशी की बात है कि अपने देश की राज्यसभा और लोकसभा को चलाने वाले व्यक्ति दो राजस्थानी है, ओम बिरला और जगदीप धनखड़ है। समझे कि नहीं समझे? यदि इनमें बात पूछे तो आप बता देना इसके बारे में कि क्या-क्या विशेषता पाई जाती है इसके अंतर्गत। यदि आपको पूछे कि जगदीप धनखड़ का पैतृक गांव कौन सा है, किठाना गांव झुंझुनू है, और ये कौन से उपराष्ट्रपति थे, क्रम से पूछे तो ये चौदहवें उपराष्ट्रपति थे। और ये वर्तमान में यदि आपको पूछे कि राज्यसभा के सभापति कौन है, जगदीप धनखड़ ही उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा का क्या होता है, सभापति होता है। एक बार आप लिखना, आगे चर्चा और करते हैं। देखिए दोस्तों आगे और बात करते हैं। देश में पहली बार राइट टू साइट विजन के उद्देश्य के साथ, ध्यान देना लिखना साथ साथ में, देश में पहली बार राइट टू साइट विजन के उद्देश्य के साथ दृष्टिबाधित लोगों के लिए अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? यह दृष्टिबाधित लोगों के लिए है और याद रखना नियम पॉलिसी का नाम क्या है, अंधता नियंत्रण पॉलिसी है, और लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? राजस्थान बना है। कौन बना है? राजस्थान बना है। देखिए दोस्तों, यदि आपको कई बार ऐसे ऑप्शन आएंगे, कई बार ऐसे प्रश्न आ जाएंगे कि वन नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? राजस्थान है। 18 फरवरी 2010, याद रखना। एक प्रश्न अब हमेशा याद रखना, ये प्रश्न आपको पूछ लेगा वन नीति या इसका दूसरा नाम देता है पर्यावरण नीति। रीट में भी ये प्रश्न आ गया कि राजस्थान ही है जिन्होंने बनाई थी 18 फरवरी, कितनी फरवरी? 18 फरवरी 2010 को वन नीति बनाने वाला या पर्यावरण नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? राजस्थान है। पर्यटक नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान है।
खनिज नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान है, परिवहन नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान है। मतलब यदि ऐसा प्रश्न आ जाए कि ये नीति बनाने वाला कौन सा राज्य नहीं आए, ऑप्शन में राजस्थान आए, तो आप टेक देना, आपका प्रश्न सही हो सकता है, क्योंकि ज्यादातर मामलों में राजस्थान देश का पहला राज्य आता है हर नीति बनाने के अंतर्गत। तो ये भी है, जैसे अभी आजकल चर्चा में चल रहा है कि राइट टू हेल्थ बिल जो पास किया जाना किया गया है, ये भी राइट टू हेल्थ भी बनाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान है। जो डॉक्टर विरोध कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, और ये नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य भी कौन सा बन रहा है? राजस्थान बन रहा है। तो आप याद रखना ये कि अंधता बाधित पॉलिसी, नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भी देश का पहला राज्य कौन सा है? राजस्थान है। और किन लोगों के लिए? दृष्टि बाधित लोगों के लिए है। याद रहेगा कि नहीं रहेगा? रह जाएगा। आगे चलें। ओके, राज्य सरकार द्वारा मीरासी, देखिए दोस्तों, मीरासी व भिस्ती समुदाय के विद्यार्थियों के लिए किस योजना के द्वारा छात्रवृत्ति दी जाएगी? एक तो समुदाय है मीरासी और एक समुदाय है भिस्ती, ये दो समुदाय हैं। इन दो समुदाय के विद्यार्थियों के लिए राज्य सरकार ने एक योजना लॉन्च की है। उस योजना का नाम है उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना है। बहुत तकड़ा प्रश्न है। यदि मीरासी व भिस्ती समुदाय के विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति की योजना का नाम पूछे तो आप बताना उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना है। कौन सी योजना होगी? उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना है। इस उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत कितने लाख विद्यार्थियों को इसमें सर्ग दिया जाएगा? इसमें इस योजना के अंतर्गत 2.5 लाख विद्यार्थी शामिल हैं। इस योजना में कितने लाख विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा? 2.5 लाख विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा। और इसमें छात्रवृत्ति कितनी दी जाएगी ये भी याद रखना। पूछ ले, 1st grade सेकंड ग्रेड में पूछ सकता है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है इस योजना के बारे में, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के बारे में, कि इस योजना में 2.5 लाख विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा क्या, या इस योजना में इतनी छात्रवृत्ति दी जाएगी क्या। तो ऐसा प्रश्न पूछ ले, एक कथन सत्य और असत्य की बात पूछे तो आप बता देना छात्रवृत्ति इसमें 5000 से 2 लाख तक, 2 लाख तक छात्रवृत्ति दी जा रही है। किस योजना में? उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना में। कौन से समुदाय को दी जा रही है? मीरासी व भिस्ती समुदाय को दी जा रही है। तो आप साथ साथ में इसको नोट करते जाना, कितने लाख विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा, कितनी छात्रवृत्ति दी जाएगी। 5000 से 2 लाख तक की छात्रवृत्ति दी जाएगी, मीरासी व भिस्ती समुदाय को दी जाएगी। समझे कि नहीं समझे? तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाना, साथ साथ में आगे और चर्चा करते हैं।
दुनिया के सबसे बड़े रिवर क्रूज जिसका नाम है गंगा विलास, नाम क्या रिवर क्रूज का नाम? गंगा विलास का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया। इसका निर्माण राज सिंह की company Antara luxury river cruises ने बनाया, जिसका संबंध है वो राजस्थान के भरतपुर जिले से है। बहुत तकड़ा प्रश्न है, पूछ भी लिया इसके बारे में, आप बता देना। सीईटी परीक्षा के अंतर्गत, ग्रेजुएशन के अंतर्गत आ चुका था, जनवरी 8 जनवरी 2023 की एग्जाम में आया था कि ये गंगा विलास क्रूज है, इसका निर्माण करता राजस्थान का ही है और कौन सी भरतपुर का निवासी है, राज सिंह की company Antara luxury river cruises है और जो जिसका निर्माण किया राजस्थान के निवासी ने किया है गंगा विलास। देखिए दोस्तों इसके बारे में पूछे, भारत का राष्ट्रीय जलीय मार्ग, जलीय मार्ग नंबर 1 गंगा नदी में ही है। कौन सी नदी में है? गंगा नदी में। ये गंगा नदी में प्रयागराज से हल्दिया के बीच में, यदि पूछे किसके बीच में है, प्रयागराज से हल्दिया के बीच में 1620 किलोमीटर लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या नंबर 1 है। जलमार्ग संख्या 2 ब्रह्मपुत्र नदी में, सदिया असम से गुवाहाटी असम, डिब्रूगढ़ असम के बीच में, सदिया से धुबरी के बीच में है राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 2। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 3 केरल में कोल्लम कोटपुरम खंड नहर में है। तो ऐसे ही यहां पर राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 1 है ना, इसमें ये गंगा विलास ये क्रूज बनाया, इसका उद्घाटन किया प्रधानमंत्री ने किया है। माल ढुलाई के लिए राज्य में आंतरिक प्रवाह है और आंतरिक प्रवाह को सुदृढ़ करने के लिए किया। तो आप इसको याद रख सकते हैं कि भारत का आंतरिक प्रवाह किस प्रकार का है। ये जलमार्ग है, आंतरिक प्रवाह के अंतर्गत हैं, आते हैं। तो ऐसी विशेषता याद रखना गंगा विलास के बारे में, जिसका उद्घाटन किसने किया है, प्रधानमंत्री ने किया है। आप साथ साथ में स्क्रीनशॉट ले लेना। ये गंगा विलास कहाँ पर है? ये राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 1 में है, गंगा नदी में ही है। गंगा ये प्रयागराज से हल्दिया के बीच में आता है। हल्दिया वेस्ट बंगाल का है, प्रयागराज यूपी का है, क्योंकि गंगा यूपी से भी बहती है, बिहार से भी बहती है, झारखंड की सीमा से बहती है, वेस्ट बंगाल जाती है। और तो ये प्रयागराज से हल्दिया के बीच में। यदि पूछे कि गंगा मैदानी भागों में कहाँ प्रवेश करती है, हरिद्वार के पास मैदानी भागों में गंगा आती है। उसके आगे जलमार्ग बनाया गया इसके अंतर्गत। याद रह जाएगी बात, आगे चलते हैं।
कोटा में सुमो सुपोषित मां अभियान, देखिए दोस्तों सुपोषित मां अभियान का द्वितीय चरण का शुभारंभ कब हुआ? बहुत तगड़ा प्रश्न है। यदि आपको पूछे कि सुपोषित मां अभियान के बारे में पूछे ना तो आप बता देना सुपोषित मां अभियान इसके बारे में पूछे तो इसका दूसरा चरण का उद्घाटन किया 17 मई 2022 को। कितनी मई को किया? 17 मई 2022 को सुपोषित मां अभियान के दूसरे चरण का उद्घाटन किसने किया? अभी बताया था, ओम बिरला ने किया। किसने किया? ओम बिरला भारत की लोकसभा के अध्यक्ष हैं, जो कोटा से सांसद हैं, और वहीं से ओम बिरला ने, जब ये इतने बड़े व्यक्ति लोकसभा अध्यक्ष ने इस सुपोषित मां अभियान का उद्घाटन किया दूसरे चरण का, तो परीक्षा में आ भी सकता है कि ओम बिरला लोकसभा के अध्यक्ष हैं और जिन्होंने सुपोषित मां अभियान का चरण दूसरे चरण का शुभारंभ किया 17 मई 2022 को किया। यदि पूछे कि सुपोषित मां अभियान किससे संबंधित है, ये गर्भवती महिलाओं के पोषण के लिए है। किसके लिए है? गर्भवती महिलाओं के पोषण के लिए ये अभियान है। तो आप याद रखना, गर्भवती महिलाओं के पोषण के लिए बनाया गया ये अभियान है और उसके अंतर्गत ये गर्भवती महिलाओं की सुरक्षा के लिए, उनको पोषण की सारी भरपाई करने के लिए ये सुपोषित मां अभियान शुरू किया गया। उसका दूसरा चरण का शुभारंभ किया 17 मई 2022 को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने किया। इसको आप याद रख सकते हो, कई बार परीक्षा में पूछ ले तो आप बता देना। यदि आपको पूछ ले कि इसका पहला चरण का शुभारंभ कब हुआ था तो बता देना इसका पहला चरण उनतीस फरवरी। अब देखो दोस्तों उनतीस फरवरी आई है तो लीफ वर्ष आया है, तो जिसमें चार का पूरा पूरा भाग जाएगा वही तो लीफ वर्ष है जिसमें फरवरी उनतीस ही होती है। तो 2021, 2022, 2023 तो नहीं आएंगे ना, तो उनतीस फरवरी 2020 है। यहाँ दिमाग लगाना प्रश्न पर भी आप ऐसे नहीं कि सीधा का सीधा ही ठोक दो, थोड़ा सा ऑप्शन में दिमाग लगा के करना। उनतीस फरवरी 2020 को इसके पहले चरण की शुरुआत हुई, दूसरे चरण की शुरुआत 17 मई 2022 को हुई थी। सुपोषित मां अभियान गर्भवती महिलाओं के लिए इसकी शुरुआत की थी दूसरे चरण की ओम बिरला ने की थी, तो आप इसको याद रख सकते हो। तो यह रख सकते नहीं, रखना ही होगा आपको याद ये। ओके, आगे चलें, आगे चलते हैं।
आप साथ साथ में इसको नोट करते जाना, स्क्रीनशॉट लेते जाना। आगे बात करते हैं मुख्यमंत्री शिक्षा अलंकार पुरस्कार योजना, इस योजना के बारे में बात करते हैं। देखो, मुख्यमंत्री शिक्षा अलंकार पुरस्कार योजना है। यदि आपको पूछे कि इस योजना की शुरुआत कौन से बजट में होती है, शुरुआत बजट 22-23 में होती है इसकी शुरुआत। अभी तो बजट आया 23-24 का बजट आया, पिछले बजट में इसकी शुरुआत हुई थी मुख्यमंत्री शिक्षा अलंकार पुरस्कार योजना। योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य है कि जो आर्थिक दृष्टि से पिछड़े ईडब्ल्यूएस में आते हैं, एक कैटेगरी है ईडब्ल्यूएस, जो आर्थिक दृष्टि से इकोनॉमिक्स व्हीकल आते हैं, वीक्स वीकर आते हैं, मतलब आर्थिक दृष्टि से जो पिछड़े बच्चे हैं उनके लिए है, उनको राजकीय विद्यालय में 10वीं व 12वीं के विद्यार्थियों को पुरस्कार दिया जाएगा इस योजना के अंतर्गत। कक्षा 10 के तो आएंगे 20 विद्यार्थियों को दिया जाएगा, 10 तो छात्रा और 10 छात्र। ये प्रश्न 1st grade second grade के अंदर में जाके पूछ सकता है कि 10वीं के कितने विद्यार्थियों के पुरस्कार दिया जाएगा, 20 छात्रों को, 20 जिसमें 10 तो छात्र हैं 10 छात्रा हैं, और 12वीं के 12 छात्रों को दिया जाएगा जिसमें 6 तो छात्र हैं और 6 ही छात्रों को दिया जाएगा। ये मुख्यमंत्री शिक्षा अलंकार पुरस्कार योजना इसके अंतर्गत दिया जाएगा। इसमें राशि कितनी दी जाएगी? इसमें 50,000 नगद दिए जाएंगे। कितने हजार नगद दिए जाएंगे? 50,000 नगद राशि इसके अंतर्गत दी जाएगी। यदि आपको यह भी बात पूछ ले कि मुख्यमंत्री शिक्षा अलंकार पुरस्कार योजना में कितने रुपए दिए जाते हैं, 50,000 दिए जाते हैं इस योजना के अंतर्गत। आर्थिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग के जो बच्चे हैं उनको 10वीं और 12वीं क्लास के बच्चों को ये पुरस्कार दिया जाएगा। तो आप याद रखना, तकड़ी योजना है मुख्यमंत्री शिक्षा अलंकार पुरस्कार योजना। बताओ याद रह जाएगा आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे बात करते हैं, साथ साथ में इसको लिखते जाना और साथ साथ में इसका स्क्रीनशॉट लेके आप आराम से इसको लिखते जाना, एक प्रश्न भी आपका गलत नहीं होगा। एकदम बारीक से अपन बारीक से अध्ययन कर रहे हैं करंट जीके का। ओके, आगे चलते हैं। केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने किस दुर्ग में 9वीं 10वीं शताब्दी की खोई हुई प्रतिमा को पुनः सौंपा? नटराज की प्रतिमा है जिसको पुनः सौंप दिया है। बहुत तकड़ा प्रश्न है दोस्तों, याद रखना। ये चित्तौड़गढ़ जिले की चित्तौड़गढ़ दुर्ग है ना, उसकी मूर्ति थी और ये मूर्ति खो चुकी थी, अब ये मूर्ति वापिस आई है मोदी सरकार के अंतर्गत। सारी जो विदेश में जो मूर्तियां, विदेश में जो भारत की संस्कृति के चिन्ह थे, उनको वापस लाने का काम किया है। आप आरटीआई लगा के पूछना कि भारत सरकार ने कितनी चीजों को वापस मंगा लिया है विदेशों के अंदर।
देखिए दोस्तों, चित्तौड़गढ़ के बारे में ये बोला जाता है कि गढ़ तो गढ़ है, चित्तौड़ बाकी सब गढ़े हैं। चित्तौड़गढ़ दुर्ग के बारे में बहुत सारे प्रश्न है, बहुत सारे प्रश्न है। राजस्थान का सबसे बड़ा साका रानी पद्मिनी ने किया था, 1303 के अंतर्गत किया था। और इसमें तीन साके हुए थे 1303 में। पहला साका हुआ था, फिर 1314 में, सॉरी पंद्रह सौ चौंतीस पैंतीस में, फिर पंद्रह सौ अड़सठ के अंतर्गत अकबर ने आक्रमण किया था, उदय सिंह शासक था उस समय। तो तीन साके इसके अंतर्गत हुए, फतेह सिंह, फतेह सिसोदिया था। चित्तौड़गढ़ में एक मंदिर है, यदि आपको पता होगा तो आपने पढ़ा होगा, बाडोली का शिव मंदिर है। बाडोली का शिव मंदिर के बारे में प्रश्न आता है कि ये हूणों के द्वारा बनाया गया मंदिर है। याद क्या रखना, ये मंदिर किसके द्वारा बनाया गया? हूणों के द्वारा बनाया गया मंदिर है। किसके द्वारा बनाया गया? हूणों द्वारा बनाया गया बाडोली का शिव मंदिर है। और इस मंदिर में भगवान शिव, नटराज किसको बोलते हैं? भगवान शिव को नटराज के नाम से बोला जाता है। ये ना नटराज, ये भगवान शिव को ही बोलते हैं नटराज। याद रखना, भगवान शिव की मूर्ति है, नटराज की मूर्ति है। और वहां पर हूणों के द्वारा बनाया गया मंदिर था, उसमें नटराज की भगवान शिव की मूर्ति थी। उस मूर्ति को चुरा लिया गया और ये मूर्ति लंदन में मिली थी। यदि आपको पूछ लेना कि ये मूर्ति कहाँ मिली थी, ये मूर्ति अभी जो लंदन से वापस मंगाई है, कहाँ से मंगाई है? लंदन से ये मूर्ति वापस मंगाई है। तो आप इसको याद रख सकते हो, वीडियो पे ध्यान देना। इस प्रकार के वीडियो में सारी बात आपको मिलेगी, सारी बात आपसे पूछा भी जाएगा। एग्जामिनर पूछ ले कि ये मूर्ति कौन से दुर्ग में रखी गई थी, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में कौन से मंदिर की थी, बाडोली के शिव मंदिर में शिव जी की मूर्ति थी, कहाँ से वापस मंगाई है? ये लंदन से वापस मंगाई है। ओके, आगे बात करते हैं। आप साथ साथ में इसको नोट करते जाना, लिखते जाना कि चित्तौड़गढ़ में मूर्ति कौन से मंदिर की थी, बाडोली के शिव मंदिर हूणों के द्वारा बनाया गया मंदिर है, तकड़ा मंदिर है। इसके बारे में बहुत सारे प्रश्न आते हैं, आप याद रखना। ये लंदन से वापस मंगाई है। यदि आपको ऐसा पूछ ले कि इस अर्जुन राम मेघवाल के बारे में पूछ ले तो आप क्या बताओगे? देखिए दोस्तों, अर्जुन राम मेघवाल के बारे में बात करते हैं, आपकी सारी बात ही क्लियर कर देते हैं। अर्जुन राम मेघवाल के बारे में आपसे पूछे तो बता देना, ये अर्जुन राम मेघवाल ये बीकानेर से, कहां से? बीकानेर से सांसद हैं।
एससी कैटेगरी से आते हैं और बीकानेर से सांसद हैं अर्जुन राम मेघवाल। अर्जुन राम मेघवाल के बारे में आपको पूछ ले कि इन्होंने दो किताब लिखी है, इनकी पुस्तक है अभी करंट की। एक पुस्तक है दिव्य पंथ दाम्पत्य, दिव्य पंथ दाम्पत्य इसकी पुस्तक है एक तो, किसकी? इसकी दिव्य पंथ दाम्पत्य इसकी पुस्तक है दाम्पत्य। एक अर्जुन राम मेघवाल की पुस्तक है दिव्य पंथ दाम्पत्य एक पुस्तक है, और एक है एक सफर हम सफर। दो पुस्तक इन्होंने प्रकाशित की है, दिव्य पंथ दाम्पत्य और एक सफर हम सफर। ये दोनों पुस्तकें हैं, ये अर्जुन राम मेघवाल की हैं और इन दोनों पुस्तकों को अर्जुन राम मेघवाल ने जनवरी 2023 में राज्यपाल कलराज मिश्र को भेंट की थी। यदि पूछ ले कि राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र को अर्जुन राम मेघवाल ने कौन सी दो पुस्तकें भेंट की थी, एक तो दिव्य पंथ दाम्पत्य और एक एक सफर हम सफर, दो पुस्तकें अर्जुन राम मेघवाल की है। यह भी पूछ सकता है कि एक सफर हम सफर पुस्तक किसकी है, अर्जुन राम मेघवाल की है, जो राजस्थान के संस्कृति राज्य मंत्री हैं, बीकानेर से सांसद हैं और सेंटर सरकार के मंत्री हैं। तो इसके बारे में पूछे तो आप बता देना राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र हैं जिनको ये पुस्तक भेंट की है। याद रहेगी कि नहीं रहेगी? रह जाएगी। आगे चर्चा करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव में मिस्टर बीकाणा का खिताब किसने जीता? देखिए दोस्तों, ऊंट महोत्सव की बात आए तो बता देना ये ऊंट महोत्सव बीकानेर में मनाया जाता है। मैंने पिछले वीडियो में बता भी दिया, बीकानेर में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? जनवरी माह में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? जनवरी माह में मनाया जाता है। और इसमें मिस्टर बीकाणा का खिताब किसने जीता? रविंदर जोशी ने जीता। याद रखना, मिस्टर बीकाणा का खिताब किसने जीता? रविंदर जोशी ने मिस्टर बीकाणा का खिताब जीता। यहीं से एक प्रश्न और आ जाएगा कि मिस मिस मरवण का खिताब किसने जीता, तो आप क्या कहोगे? देखिए दोस्तों, इसी ऊंट महोत्सव में मिस मरवण मिस मरवण का खिताब कोमल सिद्ध ने जीता। किसने जीता? कोमल सिद्ध ने मिस मरवण का खिताब जीता और मिस बीकाणा का खिताब रविंदर जोशी ने जीता। याद रखना, मिस्टर बीकाणा का खिताब तो किसने जीता? रविंदर जोशी ने जीता। और मिस मरवण का खिताब किसने जीता? कोमल सिद्ध ने जीता। और ऊंट महोत्सव कब मनाया जाता है? जनवरी माह में मनाया जाता है और बीकानेर में मनाया जाता है। मिस मरवण का खिताब दिया जाता है और मिस्टर बीकाना का खिताब दिया जाता है। दोनों के बारे में पूछे तो आप बता देना, अच्छे प्रश्न है और इसको परीक्षा पूछ भी सकती है। जो अप्रैल मई जून के अंतर्गत जो परीक्षा होगी, जैसे आरओ की, ईओ की, आगे जो परीक्षा होगी जून जुलाई अगस्त तक, जिसमें जनवरी से आगे करंट शुरू होगा, मतलब आठ नौ महीने का करंट पूछ सकता है एग्जाम अंदर। जो पीछे एग्जाम लगी है उसमें पूछा है आठ आठ दस दस महीने पहले का करंट पूछा है, तो आप साथ साथ में इसको तैयार करते जाना, आपका प्रश्न गलत नहीं होगा, ये गारंटी है। ओके, आगे चलते हैं। किसे ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार 2017 दिया? देखिए दोस्तों, एक व्यक्ति हैं जिसका नाम है शौकत उस्ता। क्या नाम है? शौकत उस्ता, जिन्होंने उस्ता कलाकार के प्रसिद्ध कलाकार है। यदि आपको पूछे कि उस्ता कलाकार या उस्ता कलाकार का कलाकारी कहाँ की प्रसिद्ध है, ये उस्ता कलाकारी है, ये बीकानेर की प्रसिद्ध है। कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की प्रसिद्ध है। और इस कला के प्रसिद्ध कलाकार बने थे इमामुद्दीन उस्ता। यदि यहां आपको प्रश्न पूछ लिया कि प्रसिद्ध कलाकार कौन बने, हिमामुद्दीन उस्ता इसके प्रसिद्ध कलाकार है। और उसी का एक, इसी का वंशज है शौकत उस्ता। शौकत उस्ता को 2017 का पुरस्कार दिया, स्वर्ण नक्काशी के लिए दिया ऊंट की खाल पर। यदि आपको यूं पूछ ले, बहुत तकड़ा प्रश्न है कि ऊंट की खाल पर स्वर्ण नक्काशी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार 2017 जो अभी दिया गया, 2022-23 में दिया गया, और ये पुरस्कार किसे दिया गया? शौकत उस्ता को दिया गया। और उस्ता कलाकारी बीकानेर की प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध कलाकार इमामुद्दीन उस्ता थे। चलो एक प्रश्न आपको मैं पूछता हूं, यहां से एक प्रश्न पूछ लिया कि जिंदा ऊंट की, जिंदा ऊंट की खाल पर नक्काशी करना क्या कहलाता है? आप बताना, कमेंट में बताना कि जिंदा ऊंट की खाल पर नक्काशी करने को क्या कहते हैं। और ये उस्ता कलाकारी बीकानेर की प्रसिद्ध है, आप बताना कि जिंदा ऊंट की खाल पर नक्काशी करने को क्या कहते हैं। और या एक प्रश्न और बता देना, ऊंटों की देवी कौन है?
ऊंटों की देवी, देवता नहीं बताना, देवता सब जानते हैं, पाबूजी महाराज है, ऊंट लाने का श्रेय पाबूजी को जाता है, लेकिन मैं ऊंटों की देवी की बात कर रहा हूं, ऊंटों की देवी कौन है इसके बारे में बताना, जरूर कमेंट करना। ओके, आगे चलते हैं। राष्ट्रीय स्तर पर दिव्यांगजन उत्कृष्टता पुरस्कार के लिए अलवर जिले को सम्मानित किया गया। पूछ लिया ये प्रश्न कि दिव्यांगजन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर अलवर के कलेक्टर जितेंद्र सोनी, इस अलवर जिले के कलेक्टर कौन है? जितेंद्र सोनी साहब हैं, जिन्होंने दिव्यांग के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य किया है और जिनके लिए अलवर जिले को सम्मानित किया। तो यदि आपको पूछे कि राज्य स्तर पर किसे सम्मानित किया, राज्य स्तर पर किसे सम्मानित किया है, राष्ट्रीय स्तर पर अलवर जिले को सम्मानित किया, तो राज्य स्तर पर बाड़मेर जिले को सम्मानित किया है। कौन से जिले को? बाड़मेर जिले को राज्य स्तर पर दिव्यांग जन में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए सम्मानित किया। और राष्ट्रीय स्तर पर किसे सम्मानित किया है? <clears throat> Alwar जिले को सम्मानित किया है। अलवर के कलेक्टर कौन है? जितेंद्र सोनी साहब हैं। ओके, आगे चलते हैं। देखिए दोस्तों, राजस्थान क्रिकेट संघ की क्रिकेट अकादमी कहां स्थापित करने की घोषणा की मुख्यमंत्री ने? अभी क्रिकेट संघ है और क्रिकेट संघ ने क्रिकेट अकादमी जोधपुर में घोषणा की है। मतलब यदि आपको पूछ ले कि क्रिकेट अकादमी कहां स्थापित होगी तो कहां होगी? जोधपुर में होगी। बहुत सारी स्थापित, हॉकी अकादमी है, कबड्डी अकादमी भरतपुर के अंतर्गत है, हॉकी अकादमी है, हॉकी महिला अकादमी है, हॉकी पुरुष अकादमी है, उस प्रकार से बैडमिंटन है, बैडमिंटन हॉकी पुरुष भी, पुरुष बैडमिंटन अकादमी है, महिला बैडमिंटन अकादमी है। मतलब हर एक खेल की अकादमी की घोषणा की गई पिछले वाले बजट में। आप उस सारी अकादमियों को याद रखना, एक अकादमी पूछ लेगा कहां पर बन रही है, कहां पर स्थापित होगी। ओके, और ये क्रिकेट अकादमी कहां स्थापित करने की घोषणा की है? जोधपुर में क्रिकेट अकादमी बनाई जाएगी। याद रह जाएगी बात। आगे चलते हैं। जनवरी 2023 में राजस्थान हाईकोर्ट के नौ नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की। अब कुल कितने न्यायाधीश हो गए? बहुत तकड़ा प्रश्न है, बार बार परीक्षा पूछेगी ये प्रश्न। अब राजस्थान में कुल कितने न्यायाधीश हो गए हैं? पैंतीस न्यायाधीश हो चुके हैं। देखिए दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट में कुल न्यायाधीश कितने हो सकते हैं? कुल हो सकते हैं पचास हो सकते हैं। मतलब कितने हो सकते हैं? पचास हो सकते हैं। यह भी प्रश्न बार बार पूछ लिया कि राजस्थान हाई कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कितनी हो सकती है? पचास तो हो सकती है, और हैं कितने? अब ये नौ नए न्यायाधीश की नियुक्ति की है तो कितने हो गए? पैंतीस नए न्यायाधीश हो गए। कितने न्यायाधीश हो गए? पैंतीस नए न्यायाधीश हो गए। इनमें दम, दंपति भी है, पति पत्नी भी न्यायाधीश बने इसके अंतर्गत। उनके बारे में आप याद रखना। यदि पूछ ले कि जो पति पत्नी कौन से थे जो राजस्थान हाईकोर्ट में न्यायाधीश बने, इसके बारे में पूछे तो बता देना, एक तो <clears throat> Mahendra Goyal है, महेंद्र गोयल व सुभा मेहता, ये दंपति है जो वर्तमान में नए न्यायाधीशों की श्रेणी में दोनों पति पत्नी आए हैं। महेंद्र गोयल और सुभा मेहता आई है जो राजस्थान हाईकोर्ट के न्यायाधीश की श्रेणी में आई है। एक पीसी भाटी है, पीसी भाटी, एक पीसी भाटी और एक नूपुर भाटी है, नूपुर भाटी। ये पति पत्नी हैं जो राजस्थान हाईकोर्ट के न्यायाधीश में शामिल हुए। याद रखना इनके बारे में आपको जो नौ अन्य है, सात अन्य बच्चे हैं उनके बारे में नाम नहीं पूछे, पूछ ले उनको भी याद रखना। लेकिन ये दंपति हैं, पति पत्नी हैं जो राजस्थान हाईकोर्ट के न्यायाधीशों की श्रेणी में आए, महेंद्र गोयल और सुभा मेहता, पीसी भाटी और नूपुर भाटी है। न्यायाधीश में आप याद क्या रखना, राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है वर्तमान में? मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक है दोस्तों, और कार्यवाहक कौन है? एम एम श्रीवास्तव है। कौन है? M M Srivastava Rajasthan high court के मुख्य न्यायाधीश हैं, लेकिन ये कार्यवाहक हैं और ये इकतालीसवें कितने नंबर के हैं? इकतालीसवें हैं। याद रखना हाई कोर्ट में पूछ लिया था, राजस्थान हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश था पहले पंकज मित्तल। कौन था? पंकज मित्तल था। और ये पंकज मित्तल कितने नंबर का था? ये चालीसवां मुख्य न्यायाधीश थे। कितने नंबर का था? चालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे। और ये पहले किसके थे? ये पहले जम्मू कश्मीर के थे। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे पंकज मित्तल। अब ये चालीसवां राजस्थान के बने, अब ये सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं। तो अब राजस्थान हाई कोर्ट का जो कार्यवाहक जो न्यायाधीश बना है, मुख्य न्यायाधीश बना है, एम एम श्रीवास्तव बना है। इकतालीसवां जो न्यायाधीश बना है ये कार्यवाहक बने। चालीसवां पंकज मित्तल था। पंकज मित्तल के बारे में प्रश्न बार बार पूछ रहा है, तो याद रखना ये कितने नंबर का था? चालीसवां मुख्य न्यायाधीश बना था पंकज मित्तल। पहले पंकज मित्तल कहाँ के न्यायाधीश थे? जम्मू कश्मीर के मुख्य न्यायाधीश थे। ओके, याद रहेगी बात। इन नौ न्यायाधीशों में दंपति कौन सी है? महेंद्र गोयल और सुभा मेहता है, पीसी भाटी और नूपुर भाटी है। और पैंतीस न्यायाधीश हो चुके हैं अब। और कितने न्यायाधीशों की संख्या होनी चाहिए राजस्थान में? पचास न्यायाधीश होने चाहिए। ओके, याद रहेगी बात। या साथ साथ में इसको नोट करते जाना दोस्तों, एक प्रश्न भी आपका गलत नहीं होगा। ओके, आगे चर्चा करते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लेना।
देखिए, अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन जयपुर में किस वैश्य भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया? किसे? वैश्य मतलब बनिया को बोलते हैं। वैश्य किसे बोलते हैं? बनिया को बोलते हैं। अनिल अग्रवाल को दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय जो वैश्य महासम्मेलन हुआ था उस सम्मेलन में किसे वैश्य भूषण सम्मान दिया गया था? अनिल अग्रवाल को दिया गया। वैसे महापंचायत तो हर समाज की होती रहती है, ये अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन है। जैसे जाट महाकुंभ हुआ था, ब्राह्मण महापंचायत हुई थी, अब राजपूत महापंचायत है, केसरिया महापंचायत होगी चार अप्रैल पांच अप्रैल को। उसी प्रकार ये याद रखना, ये अंतर्राष्ट्रीय वो राज्य का था, ये कोई जाति का नहीं है। ये अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन जयपुर में किसे वैश्य भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया? ये अनिल अनिल अग्रवाल को दिया गया था। ओके, आगे बात करते हैं। मैक्रोसीट इंडिया लिमिटेड में एच डी एफ पी मतलब high definition high definition macro sheet है और सीट बनाने वाला देश का पहला प्लांट कहां लगाया गया? बहुत तकड़ा प्रश्न है। ये प्लांट है ना, ये जयपुर में लगाया गया। कहां लगाया गया? ये प्लांट जयपुर के अंतर्गत लगेगा। सीट बनाने वाला पहला जो प्लांट है राजस्थान के जयपुर में लगाया गया और ये देश का पहला प्लांट है। मैक्रोसीट इंडिया लिमिटेड ने लगाया है। महेश जोशी इसके हैं अध्यक्ष हैं। और एच डी एफ पी जो सीट बनाने वाला जो राजस्थान का जयपुर में देश का पहला प्लांट लगाया गया। याद रहेगा कि नहीं रहेगा दोस्तों? आगे चलें। देखिए, समाज कल्याण विभाग का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? राजस्थान जो समाज कल्याण विभाग है इसका ब्रांड एम्बेसडर प्रिया सिंह है। कौन है? प्रिया सिंह है। प्रिया सिंह राजस्थान के बीकानेर जिले की है। इसके बारे में यदि आप अखबार पढ़ते हो तो इसके बारे में बहुत आता है। ये बॉडी बिल्डिंग है और ये शादी के बाद मतलब बहुत सारी इस बच्ची ने मेहनत की, इस महिला ने, और फिर ये बॉडी बिल्डिंग में गोल्ड मेडल प्राप्त किया था थाईलैंड के अंतर्गत। तो इसके बारे में पूछे तो इसके बारे में वैसा भी प्रश्न पूछ सकता है प्रिया सिंह के बारे में कि प्रिया सिंह कौन है। ये राजस्थान के बीकानेर जिले की है और इन्होंने बिल्डिंग में, बॉडी बिल्डिंग में, किसमें, बॉडी बिल्डिंग में थाईलैंड में स्वर्ण पदक जीता था। कौन सा पदक जीता था? स्वर्ण पदक कहाँ? थाईलैंड में जीता था। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है, वहां पर यह गोल्ड मेडल प्राप्त किया था। प्रिया सिंह बॉडी बिल्डिंग से जुड़ी हुई है, बीकानेर जिले की है, जो राजस्थान के समाज कल्याण विभाग की ब्रांड एम्बेसडर बनी है। दोस्तों इसके बारे में पूछे तो बता देना। आज के लिए इतना ही काफी है, लंबा टाइम हो गया। आगे कल दोबारा कंटिन्यू रखेंगे। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बात करेंगे कल, इसके आगे की चर्चा करेंगे। Okay, bye.